आइए दोस्तों हम लोग रेलवे प्रीवियस ईयर का और क्वेश्चन देखते हैं। देखिए ये दिया है, एक मोटर कार 60 किलोमीटर प्रति घंटे की गति से चलना शुरू करती है और प्रत्येक दो घंटे बाद इसकी गति 15 किलोमीटर प्रति घंटा बढ़ा दिया जाता है। वह 360 किलोमीटर की दूरी कितने समय में तय करेगा? तो देखिए ये 360 किलोमीटर दूरी है, तो यहाँ देखिए यहाँ दूरी हम लिख देते हैं, यहाँ से ए से बी तक की दूरी 360 है। क्या है दूरी? 360। यहाँ से यहाँ तक की दूरी 360 मान लेते हैं, ठीक है। अब देखिए यहाँ से यहाँ तक की दूरी 360 है, तो ये क्या कह रहे हैं कि 60 किलोमीटर प्रति घंटा ना, तो ये 60 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से ये चलेगा। तो फिर कह रहे हैं कि दो घंटे बाद, दो घंटे बाद ये 15 किलोमीटर बढ़ा देते हैं। तो पहले तो 60 किलोमीटर, तो ये 60 किलोमीटर के हिसाब से दो घंटे चलेगा, दो घंटे चलेगा तो मतलब कि 120 किलोमीटर यहाँ से यहाँ तक चलेगा, उसके बाद यहाँ पहुँचेगा, यहाँ से यहाँ तक 120 किलोमीटर चल लेगा तो यहाँ पहुँच जाएगा। जब यहाँ पहुँच जाएगा 360 किलोमीटर में से 120 किलोमीटर चल चुका है, तो 120 किलोमीटर चल चुका है, तो यहाँ से आपका बचा 240 किलोमीटर, यहाँ से यहाँ तक बचा 240 किलोमीटर, क्योंकि यहाँ से दो घंटे ये चल चुका है, दो घंटा चल चुका है। तो अब देखिए कह रहे हैं कि दो घंटे बाद गति 15 किलोमीटर बढ़ा देंगे। देखिए 60 है, 60 से 15 किलोमीटर बढ़ाएंगे तो ये कितनी स्पीड हो जाएगी, 75 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी, 75 किलोमीटर घंटा। 60 में 15 और जोड़ देंगे तो 75 किलोमीटर प्रति घंटा हो जाएगी दो घंटे बाद। तो ये 75 की स्पीड से चलेगी, फिर दो घंटे बाद स्पीड बढ़ाएगी। तो देखिए 75 दूना डेढ़ सौ, यहाँ से डेढ़ सौ किलोमीटर, इसमें से 240 में से डेढ़ सौ किलोमीटर फिर चल चुका है। कितना चल चुका है, डेढ़ सौ किलोमीटर, 75 किलोमीटर प्रति घंटे के हिसाब से चल चुका है। तो ये बचा कितना, 90 किलोमीटर। 240 में डेढ़ सौ चल चुकेगा तो ये 90 किलोमीटर बचेगा। अब देखिए ये 75 किलोमीटर दो घंटे ये चला है ना, दो घंटे चलने के बाद फिर कह रहे हैं कि 15 किलोमीटर और बढ़ जाएगा, 75 में फिर दो घंटे बाद 15 किलोमीटर और बढ़ा देंगे तो ये 90 किलोमीटर हो जाएगा, ठीक है, 90 किलोमीटर ये हो जाएगा। अब देखिए 90 किलोमीटर ये, ये 90 नब दूरी दिया है 90 किलोमीटर, तो यहाँ एक घंटे लगेंगे, 90 से 90 भाग देंगे, यहाँ एक घंटे लगेंगे, यहाँ दो घंटे, क्योंकि डेढ़ सौ किलोमीटर एक घंटे में चलता है, दो घंटे में डेढ़ सौ, डेढ़ सौ किलोमीटर चलेगा। यहाँ इतना घंटा, एक घंटा यहाँ और ए, दो घंटा यहाँ, यहाँ एक घंटा, ठीक है, इस तरीके से। अब देखिए इनको जोड़ेंगे, देखिए पहले दो घंटा यहाँ चला, दो घंटा यहाँ चला, एक घंटा यहाँ चला, तो दो प्लस दो प्लस एक, दो दो चार एक पाँच, कुल पाँच घंटा चला है। पाँच घंटा सही उत्तर है आपका ऑप्शन नंबर सी। इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व करना है। ये हमें समझाने में टाइम लगा है, लेकिन आप लोग इसको प्रैक्टिस करेंगे तो बार-बार अच्छे से समझ जाएंगे, ठीक है। आइए अब हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए दोस्तों अगला सवाल दिया है, यदि ए और B x square plus x minus दो बराबर जीरो के मूल तो यक्स में द्विघात समीकरण ज्ञात कीजिए जिसके मूल हैं एक बटे ए प्लस एक बटे बी बराबर और ए बी हैं, इसके दो मूल हैं, ठीक है। ए ये ए है, ये एक ये है, ठीक है। तो यहाँ x square plus x minus दो, तो इसको पहले हम यहाँ लिख लेते हैं। देखिए हमें जगह इधर पूरा सॉल्व करेंगे क्वेश्चन, इसलिए इधर ही लिखते हैं। देखिए आपको दिख रहा है ना, तो यहाँ हम लिख लेते हैं x square plus x minus दो बराबर जीरो। देखिए द्विघात समीकरण का साधारण सूत्र होता है A x square plus B x plus C बराबर जीरो, ये होता है। इनको तुलना करते हैं, तुलना करेंगे एक्स स्क्वायर का गुणांक ए है, यहाँ एक्स स्क्वायर का गुणांक एक है, ठीक है। यहाँ बी का तुलना करेंगे, एक्स का गुणांक बी है, यहाँ एक्स का गुणांक एक है, तो यहाँ सी बराबर लिखेंगे माइनस दो, अचर पद है। इस तरीके से हम एक सूत्र जानते हैं एक्स वन और एक्स वन और Y one, x one, x one और एक्स टू निकालने के लिए क्या करते हैं, यहाँ लिखते हैं माइनस बी प्लस माइनस कड़ी के अंदर B square minus four A C बटे टू ए, ये श्री धाराचार का फार्मूला है। इसके हिसाब से हम गुणनखंड निकालेंगे, यहाँ दो यक्स का मान निकालेंगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ यहाँ मान रखेंगे, पहले यक्स वन का मान निकालेंगे, यक्स वन बराबर देखिए माइनस बी है तो माइनस एक लिखेंगे, माइनस एक प्लस माइनस कड़ी के अंदर लिखेंगे बी स्क्वायर, बी स्क्वायर का मतलब है एक का मान लग, एक के स्क्वायर करेंगे तो एक ही बचेगा, माइनस फोर ए का मान कितना है एक, यहाँ एक लिखेंगे गुणे सी का मान कितना है माइनस दो, तो यहाँ गुणे के माइनस दो बटे पूरे के बटे कितना है दो ए है, तो यहाँ लिखेंगे दो ए, दो गुणे ए का मान एक, ये हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए हम लोग इसको सॉल्व करेंगे तो यक्स वन बराबर हो जाएगा माइनस एक प्लस माइनस कड़ी के अंदर लिखेंगे, देखिए ये चार दूनी आठ हो जाएगा, तो ये प्लस में हो जाएगा चार दूनी आठ और बटे ये दो हो जाएगा, ठीक है। फिर यक्स वन बराबर लिखेंगे, यक्स वन बराबर माइनस एक प्लस माइनस, देखिए आठ में एक जोड़ेंगे तो नौ हो जाएगा, नौ का वर्गमूल कितना होता है तीन होता है, तीन बटे दो ये हो जाएगा। अब देखिए यहाँ माइनस एक है, ये प्लस है, ये तीन है, एक बार हम प्लस का चिन्ह लेंगे तो यक्स वन का मान कितना हो जाएगा, यक्स वन का मान हो जाएगा बराबर करके लिखेंगे, देखिए प्लस लेंगे तीन में से दो घटाएंगे तो केवल दो बचेगा, दो बटे दो, यक्स वन का मान हो जाएगा एक। फिर यक्स टू का मान लेंगे निकालेंगे, एक बार माइनस लेंगे, यक्स टू का मान निकालेंगे तो ये देखिए माइनस लेंगे, माइनस एक माइनस तीन माइनस चार हो जाएगा, तो माइनस चार बटे दो, दो से भाग देंगे तो केवल माइनस दो, मतलब कि यक्स टू का मान कितना हो जाएगा माइनस दो, ये हो जाएगा। अब देखिए एक्स टू का मान माइनस दो निकल गया। देखिए दोस्तों यहाँ दिया है ए और बी, तो हमें यहाँ ए मानना चाहिए, इसको बी मानना चाहिए, ठीक है। यहाँ ए का मान, ए वन का मान हम निकाल लेंगे पहले। ए वन का मान कितना आया है, ए वन का मान आया है एक, ठीक है। ए टू का मान आया है माइनस दो, ए टू का मान ए, ए बी, ये बी का मान है, ठीक है, बी का मान है माइनस दो, ठीक है। अब देखिए यहाँ ए और बी का मान हमें मिल गया है, ए और बी का मान मिल गया है, तो ए देखिए एक सूत्र हम जानते हैं इधर ए इंटू बी ये दिया है, ए इंटू बी, तो ए का मान कितना आया है, ए का मान आया है एक, ए का मान एक आया है और बी का मान कितना है माइनस दो, तो यहाँ माइनस दो लिखेंगे, इसके बराबर लिखेंगे माइनस दो, ए बी जहाँ आएगा वहाँ माइनस दो लिखेंगे और एक बटे ए प्लस एक बटे बी, इसको हम सॉल्व करेंगे तो ए प्लस बी बटे ए बी हो जाएगा। ए प्लस बी, ए के स्थान पे क्या लिखेंगे, माइ एक और बी के स्थान पे लिखेंगे माइनस दो, क्योंकि ये बी का मान है, ये गलत हो गया है इसलिए बी यहाँ लिख लेते हैं, ये बी है, ठीक है। यहाँ ए, ए का मान आया है, ए का मान एक, देखिए आपको कन्फ्यूजन ना हो इसलिए लिख लेते हैं, ए का मान एक, इसको सॉल्व करने पाएगा और बी का मान माइनस दो ये आएगा, ठीक है। देखिए यहाँ हम मान रखेंगे, उसके बाद देखिए ए का मान एक लिखेंगे और बी का मान गुणे करके माइनस दो, दो में से एक में से माइनस दो जाएगा तो माइनस एक बटे माइनस दो हो जाएगा, दो दो कट जाएगा, एक बटे दो यहाँ बचा, ठीक है, यहाँ एक बटे दो बचा है। उसके बाद देखिए हम समीकरण के समीकरण के मूल हम जानते हैं, इसको एक सूत्र होता है x minus A B, A B एक कोष्टक में लिखेंगे, फिर अगले कोष्टक में लिखेंगे यक्स माइनस एक कोष्टक के अंदर एक बटे ए प्लस एक बटे बी बराबर जीरो, ये हो जाएगा। अब देखिए x minus A B, A B का मान है, ए का मान एक है और बी का मान निकाले थे, ये देखिए ए बी का मान कितना है माइनस दो, माइनस दो लिखेंगे यहाँ पे प्लस दो हो जाएगा, ठीक है। फिर देखिए यक्स माइनस एक बटे ए प्लस एक बटे बी है ना, यहाँ एक बटे ए और एक बटे दो ये निकाले हैं ना, तो माइनस करके यहाँ एक बटे दो लिख लेंगे, इसके बराबर जीरो कर देंगे, ठीक है। अब इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो यहाँ लिखेंगे यक्स प्लस दो, यक्स प्लस दो यहाँ हो गया, दो का इधर गुणा कर देंगे तो हो जाएगा दो यक्स माइनस एक, उसके बाद दो का इधर जीरो तरफ गुणा कर देंगे, ठीक है। अब देखिए इसको हम लोग सॉल्व करेंगे तो ये हो जाएगा यक्स स्क्वायर, यक्स में एक्स इसका गुणा करेंगे तो दो यक्स स्क्वायर हो जाएगा, फिर इसके बाद माइनस यक्स हो जाएगा, ठीक है। फिर उसके बाद देखिए प्लस लिखेंगे, दो दूनी चार यक्स हो जाएगा, माइनस दो बराबर जीरो, ये हो जाएगा। अब देखिए इधर क्या करेंगे, दो एक्स स्क्वायर फिर से लिखेंगे, दो एक्स स्क्वायर। अब देखिए ये प्लस चार एक्स है, माइनस एक्स गया तो केवल प्लस तीन एक्स बचा, तीन एक्स ये हो गया। उसके बाद उसके बाद ये माइनस दो है, यहाँ माइनस दो बराबर जीरो। ये देखिए समीकरण कहाँ है, दो एक्स स्क्वायर प्लस तीन एक्स माइनस दो। तो देखिए ये समीकरण आपका ऑप्शन नंबर है x square two x square plus तीन एक्स माइनस दो, ऑप्शन नंबर ए सही है। ठीक है, ये क्वेश्चन थोड़ा लंबा है, अच्छे से इसको समझिएगा, नहीं तो नहीं समझ में आएगा। ठीक है, देखिए हम एक बार आपको फिर बता देते हैं, ये ए और बी का मान हमें मान निकालना था, ये ए और बी का मान, यहाँ ए और बी का मान निकालना था। पहले ए का मान निकला है एक, उसके बाद बी का मान आया है दो। ये धनात्मक चिन्ह लेने पे आया है ए का मान आएगा एक, और ऋणात्मक चिन्ह लेने पर बी का मान आएगा। इसको वीडियो को शुरू से लास्ट तक बहुत अच्छे से देखिए, तभी समझ में आएगा। ठीक है, आइए अब हम लोग देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए दोस्तों अगला सवाल दिया है, एक टेलीविज़न एक प्रिंटर से तीन सौ पैंतीस हज़ार रुपये कम है, यदि प्रिंटर का मूल्य टेलीविज़न के मूल्य का दुगना है तो टेलीविज़न का मूल्य कितना होगा। तो देखिए ये टेलीविज़न का मूल्य पूछ कह रहे हैं और एक प्रिंटर का मूल्य क्या कह रहे हैं कि यदि प्रिंटर का मूल्य, प्रिंटर के मूल्य को प्रिंटर को पी से लिखते हैं और टेलीविज़न के मूल्य का दुगना, तो टे, टेलीविज़न के मूल्य के यहाँ दुगना टी से टेलीविज़न लिख लेते हैं। ठीक है, फिर कह रहे हैं कि टेलीविज़न और प्रिंटर से पैंतीस हज़ार रुपये कम है, तो यहाँ टेलीविज़न जो है प्रिंटर से क्या कह रहे हैं पैंतीस हज़ार कम है, तो यहाँ पैंतीस हज़ार इसमें से घटा देंगे। ठीक, ये हो जाएगा पैंतीस हज़ार, इसको घटा देंगे। अब देखिए मुझसे पूछा है कि टेलीविज़न का मूल्य मतलब कि टी का मान निकालना है ना, टी का मान निकालना है तो पी के स्थान पे हम टू टी लिखेंगे तो भाई टेलीविज़न का मान आएगा ना, तो यहाँ टी बराबर हो जाएगा, पी के स्थान पे लिखेंगे टू टी माइनस पैंतीस हज़ार, ये हो जाएगा पैंतीस हज़ार। अब देखिए इसको इधर ले आकर आएंगे, इसको इधर लेके जाएंगे, तो इधर माइनस है, इधर आएगा तो पैंतीस हज़ार प्लस में हो जाएगा, पैंतीस हज़ार प्लस में हो गया, इधर टू टी में से इधर जाएगा तो माइनस केवल केवल टी बचेगा, टी बराबर पैंतीस हज़ार। तो टेलीविज़न का मूल्य कितना हो जाएगा पैंतीस हज़ार, पैंतीस हज़ार ऑप्शन नंबर ए सही है। इस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व होंगे। आई होप आपको वीडियो अच्छे समझ में आए तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिएगा। Thank you.